Hello friends, welcome to my channel ehsas hamare khane ka। Friends, कच्चे आम की एक ऐसी रेसिपी जो इतनी नई और इतनी यूनिक है कि आप इसकी सब्जी आधी चम्मच, छोटे वाले जो चम्मच होते हैं ना, आधी चम्मच तेल में बना सकते हो। इतनी अच्छी और टेस्टी लगेगी कि आप इस रेसिपी को जरूर ट्राई करिएगा। तो फ्रेंड्स, स्टार्ट करने से पहले हम ये कहना चाहेंगे कि आप ये वीडियो पूरा देखिएगा, बिल्कुल स्किप मत करिएगा। और फ्रेंड्स, इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि जब आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो हमारा हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। तो फ्रेंड्स, फेसबुक पे हमारा पेज है ehsas hamare khane ka, उसे जरूर लाइक करिएगा और कमेंट में जरूर बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपके पास जितने कच्चे आम हो, आप जितने का बनाना चाहते हैं, जितने मेंबर्स हो, उस हिसाब से आप कर सकते हैं। जब मैं तीन लोगों के लिए सब्जी बना रही तो मैंने आम को छील लिया है। छीलने के बाद जो है हमने इसे बीज से काट लिया है, इसके बीजे निकाल दिए। इसका छिलका देख रहे हैं जो फंसा है, इसको भी अच्छे से निकाल के साफ कर लेंगे। पर फिर इसे जैसे आप फिंगर चिप्स काटते हैं, लंबे लंबे पीसेस में काट लीजिए। अगर बहुत बड़ा हो तो फिर आप इसको बीच से दो पार्ट भी कर सकते हैं। तो ये आपकी इच्छा पे डिपेंड है कि आप इसे कैसे काटेंगे। कुछ लोग इसे छिछले की तरह भी काट लेते हैं, जैसे कि गुठली सहित कुछ लोग गुरम्मे के रूप में काट लेते हैं। जैसे जिसको पसंद हो अपनी स्टाइल में आप शेप काट सकते हैं। इस तरह से आप छिछले के रूप में भी काट सकते हैं। तो मैंने दोनों तरीके बता दिए, आपको जैसा पसंद हो आप वैसा कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, साथ में हमने कढ़ाई में हमने कहा था ना आपसे कि आधे चम्मच, छोटे चम्मच से मैंने देखिए तेल लिया है। इसमें मैंने आधे चम्मच से भी कम यानी एक चौथाई चम्मच जो है मंगरेल लिया है और एक चौथाई चम्मच ही मैंने सौंफ लिया है। नमक लिया है आधे चम्मच से कम और लाल मिर्च जो पिसी है वो भी एक चौथाई चम्मच है। फिर हम फ्रेंड्स क्या करेंगे, इसमें अपने टेस्ट अकॉर्डिंग गुड़ डालेंगे, क्योंकि आप जितना मीठा पसंद करना चाहते हैं उस हिसाब से डालें, क्योंकि कुछ लोगों को खट्टा मीठा बहुत पसंद होता है तो वो मीठा कम डालते हैं। तो अपने हिसाब से अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डालिए और इसे थोड़ा सा पानी डाल के पका लीजिए। फ्रेंड्स, कच्चे आम को जो आपने काट के रखा है ना, तो उसे आप उबाल के ठंडा कर लीजिए और उसका पानी जो है फेंक दीजिए। उसे आप धुल के एक बार साफ कर लीजिए। उससे क्या होगा, उसका कसैलापन निकल जाएगा। फिर आम को आप जब ये खौल जाएगा सीढ़ा आपका गुड़ का, तो आप उसमें डाल के खूब अच्छे से पका लीजिए। इस पोजीशन पे जब रसा गाढ़ा हो जाए तब आप क्या करिए कि आप जो है इसे अच्छे से पकाने के बाद गैस ऑफ कर दीजिए। इसे एक बाउल में निकाल लीजिए और बाउल में निकालने के बाद आप इसे पराठे, रोटी, पूड़ी किसी से भी खा सकते हैं। ये इतनी अच्छी होती है कि अगर बुजुर्गों के दांत नहीं होते ना तो वो भी इस टेस्ट को बहुत अच्छे से कर सकते हैं, क्योंकि इतना सॉफ्ट होता है, इतना मुलायम, इतना यूनिक, इतना लाजवाब होता है ना कि आप जरूर ट्राई करेंगे। और जब आप ट्राई करेंगे तो हमें कमेंट में बताना बिल्कुल मत भूलिएगा फ्रेंड्स कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, एंजॉय करिएगा और हमें बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। आप जब जी चाहे इसे बना सकते हैं, क्योंकि गर्मी का मौसम आम का मौसम होता है। आप एक बार बना लीजिए तो इस सब्जी को तीन चार दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं, क्योंकि ये खराब नहीं होती। आप इसे चाहे डिब्बे में भर के रख लीजिए, चाहे कांच के जार में भर के रख लीजिए, आपका जैसे दिल करे आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सब्जी तैयार है। Thank you.